नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूँ आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार विकास के तमाम आधारों के लिए संकल्पित है, तो उनके साथ ही यानी मंत्री भी अपने विभाग को बड़ी नीतियों के साथ आगे बढ़ाने के लिए प्रयास करते नजर आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय लगातार योगी सरकार की नीतियों को ध्यान में रखते हुए उच्च शिक्षा को बेहतर और रोजगार परक बनाने के लिए काम कर रहे हैं। आज CNEWS BHARAT से हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव से बात करते हुए उन्होंने उच्च शिक्षा से जुड़ी तमाम नीतियों पर बात की। साथ ही अखिलेश यादव पर जाति प्रेम का आरोप लगाते हुए उत्तर प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने कहा कि अखिलेश के पिता अपराधी में मनोविज्ञान लगाते थे और अखिलेश विज्ञान लगाते हैं, पर अंतर कुछ भी नहीं है, दोनों ही अपराधी को समर्थन देते आए हैं।
शिक्षा जरूरी है, उच्च शिक्षा उतनी ही जरूरी है क्योंकि अगर विकास करना है अपने देश के आधार यानी छात्रों को आगे बढ़ाना है, नींव पक्की करनी है, तो उच्च शिक्षा के माध्यम से ही सब कुछ संभव है। हमारे साथ मौजूद है उच्च शिक्षा पर बात करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय। क्या मानते हैं, नीतियों की बात करते हैं पर रोजगार परक शिक्षा आज भी हम पीछे हैं, क्योंकि जब तक रोजगार परक शिक्षा नहीं होगी तब तक यहाँ पर जो बेरोजगारी की समस्या है उसका समाधान नहीं संभव।
देखिए, जब से मोदी जी की सरकार नहीं थी इस देश में, एक शिक्षा पद्धति थी जो लॉर्ड मैकाले की दी हुई शिक्षा पद्धति थी, और उसका सूत्र वाक्य क्या था, जब लॉर्ड मैकाले से उसके पिता ने पूछा था तुम क्या दे के आए हो हिंदुस्तान के अंदर, तो उसने कहा था कि मैं वो शिक्षा दे के आ रहा हूँ जो काले अंग्रेज पैदा करेगी। तो वो जो कुछ था इस सूत्र के वाक्य के इर्द गिर्द शिक्षा की नीति, कार्यक्रम, पाठ्यक्रम बनते थे। तो यही स्थिति हुई कि जो आप बता रहे हैं वो जो अपेक्षित था इस समाज के लिए वो नहीं मिल पाया। अब जो शिक्षा नीति बनी है एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी, जो मोदी जी की सरकार में बनी, उसमें मूल मंत्र में ये है, मूल वाक्य ये है कि शिक्षा को रोजगार से जोड़ना, शिक्षा को संस्कार से जोड़ना, शिक्षा को तकनीक से जोड़ना। यानी अतीत अगर हमारा शानदार था तो वर्तमान को संवारते हुए भविष्य को निखारना। और अब हर शिक्षा जो हो रही है उसमें कोई ना कोई वोकेशनल कोर्स का उनको ट्रेनिंग भी दी जा रही है और उससे अटैच किया गया है शिक्षा को कि जो डिग्री ले रहे हैं वो एक डिप्लोमा उसका भी लें जो वोकेशनल हो, और उससे निश्चित रूप से रोजगार के अवसर भी मिलेंगे, एक हुनर हाथ में आएगा तो शिक्षा के माध्यम से जो रोजगार लेना चाहेगा वो तो मिलेगा ही, लेकिन साथ में हुनर होगा तो इस देश का युवा बेरोजगार नहीं रह पाएगा। ले, लेकिन एक बहुत बड़ा परिवर्तन है, धीरे धीरे आ रहा है, इसमें प्रगति है और उसका क्रांतिकारी परिवर्तन कुछ दिनों में देखने मिलेगा। जब इतने दिनों की सड़ी गली जंग व्यवस्था है उसको सुधारना है और एक नीति बनी है, नीति के आधार पर कार्यक्रम चल रहे हैं।
उच्च शिक्षा मंत्री हैं, आपकी नीति आपने बात कही, ऐसी कौन सी नीति है जो अन्य राज्यों से अलग है, जो उत्तर प्रदेश को लगातार आगे बढ़ाने का प्रयास किया कि 2023 तक उत्तर प्रदेश का कोई भी विश्वविद्यालय नैक की जो 100 विश्वविद्यालय है उसकी सूची में नहीं था।
देखिए, योगी जी के राज से पहले एक भी विश्वविद्यालय, बल्कि पिछले योगी जी के राज में भी दो तीन साल चूंकि सुधारने में लगे थे, नैक रैंकिंग में एंटर ही नहीं होता था उत्तर प्रदेश का विश्वविद्यालय। जब एंटर शुरू हुआ तो आज स्थिति ये है कि उत्तर प्रदेश के सात सरकारी विश्वविद्यालय ए डबल प्लस ग्रेडिंग में है और पाँच ए प्लस ग्रेडिंग के हैं सरकारी विश्वविद्यालय, और प्राइवेट विश्वविद्यालय जितने भी हैं उसमें छः ए प्लस के और चार ए ग्रेड के हैं। यूजीसी ग्रेड में एक भी विश्वविद्यालय नहीं था उत्तर प्रदेश का, आज तीन तीन विश्वविद्यालय ग्रेड वन में है। ऐसे ही जो पूरे 500 रैंक में भी नहीं हम लोग कहीं थे, आज हम चौरानवे और सत्तानवे की रैंक में आ चुके हैं पूरे इस हिसाब से। तो आज उत्तर प्रदेश में ग्रेडिंग के हिसाब से हिंदुस्तान के सर्वाधिक विश्वविद्यालय हैं, यानी उत्तर प्रदेश में जितने विश्वविद्यालय हैं उतने विश्वविद्यालय किसी और स्टेट में नहीं है। ये प्रगति हुई है।
आपने प्रगति की बात कही, टेक्निकल शिक्षा की बात करें तो आज भी वो स्तर नहीं पहुंच पाया है। आपने देखा होगा साउथ में तमाम जगह पर है कि टेक्निकल शिक्षा बहुत दी जाती है, पर वो अभी भी यहाँ पर स्तर नहीं पहुँच पाया है। प्रयास जारी है, कोई नीति बनाई है आपके द्वारा?
देखिए, उच्च शिक्षा और टेक्निकल शिक्षा में अंतर है। टेक्निकल शिक्षा अलग है, उच्च शिक्षा अलग है, लेकिन फिर भी जो यूनिवर्सिटीज़ हमारी खुल रही हैं, चाहे सरकारी हो या निजी हो, वो टेक्निकल एजुकेशन भी देते हैं। अब देखिए, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त विश्वविद्यालय आ रहे हैं यहाँ पर। चंडीगढ़ विश्वविद्यालय जो कि वर्ल्ड रैंकिंग में जिसका स्थान है, हर विश्वविद्यालय को वो जे एस एस जिसका वर्ल्ड रैंकिंग में स्थान है, वो हिंदुस्तान में, उत्तर प्रदेश में आके अपना यूनिवर्सिटी खोल रहा है। आज ही सर्कुलर के द्वारा मंत्रिमंडल ने उसको चंडीगढ़ विश्वविद्यालय को अप्रूवल दिया है एल ओ पी के लिए, और जे एस एस को पिछले हाउस ने दिया है। तो ऐसी जब विश्वविद्यालय आएंगे तो उनके द्वारा जो टेक्निकल एजुकेशन के सेंटर खोले जाएंगे तो वो वर्ल्ड क्लास होंगे।
लगातार बदलाव कर रहे हैं, आने वाले समय में और क्या बदलाव दे सकते हैं आपके द्वारा?
आने वाले समय में जो माननीय मुख्यमंत्री जी की इच्छा है कि हर असेवित जिले में, यानी जहां विश्वविद्यालय नहीं है, शिक्षा अंतिम छोर तक पहुंचे, उस शिक्षा अंतिम छोर तक पहुंचे।
तो वहाँ पर भी विश्वविद्यालय खुलें। उनको आकर्षित करने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए नई शिक्षा नीति बनाई जा रही है, जिसमें नए नए इंसेंटिव्स दिए जाएंगे, जो उन जगह जिलों में विश्वविद्यालय खोलने के लिए आगे आएंगे जहां सरकारी विश्वविद्यालय, गैर सरकारी विश्वविद्यालय नहीं है।
अब चूंकि बात चल रही है उपचुनाव की, लगातार संघर्ष जारी है, मेहनत जारी है, तमाम तरह की बातें हो रही हैं, सबके अपने अपने दावे हैं, क्या लगते हैं कितना सीट इस बार बीजेपी जीतेगी? क्योंकि लोकसभा चुनाव से कहीं ना कहीं हताशा हुई है और विपक्ष को यहाँ संजीवनी मिली।
लोकसभा में जो हुआ वो भ्रम फैलाने में सफल रहे और लोगों को ठगा उन्होंने। आज जनता समझ में आ रही है कि वो ठगी गई थी दो कारणों से। पहला तो उन्होंने कहा था कि ये आएंगे तो संविधान बदल देंगे, आरक्षण समाप्त कर देंगे, ये भ्रमित हुई जनता उससे। दूसरा उन्होंने ये कहा कि हम टकाटक टकाटक पैसा देंगे, हम एक लाख के महिलाओं को बॉन्ड दे दिए कि आपको इस चुनाव के बाद एक लाख रुपए कैश मिलेगा, लेकिन ना तो वो कैश मिला, ना टकाटक पैसा मिला, बल्कि टकाटक पैसा कर्नाटक और जैसे जगह छीन लिया गया, हिमाचल को कंगाल कर दिया गया। और यहाँ पर भी जो भ्रम जो फैलाया था वो समझ में आ गया कि ना तो भाजपा आरक्षण समाप्त कर रही है, ना ही कोई संविधान को बदलने वाली है। तो अब ये भ्रम टूट गया उनका, तो जनता हमारी ओर आकर्षित हो रही है। वो जानती है एक तरफ ठग खड़े हैं, एक तरफ साफ साफ बात करने वाले खड़े हैं।
लगातार आखिरी सवाल लगा, लगातार एनकाउंटर पर जाति व्यवस्था देखी जा रही है, लगातार समाजवादी पार्टी के मुखिया सवाल उठा रहे हैं, क्या बोलेंगे?
देखिए, कितनी हास्यास्पद स्थिति और जनता देख रही है कि जहां भी एनकाउंटर होता है वहां पर, यार जहां भी अपराध अपराधी होते होता है वहां पर समाजवादी पार्टी खड़ी होती है। इससे साफ जाहिर है कि समाजवादी पार्टी अपराध को संरक्षित संरक्षण देती है, संरक्षित करती है। इसी वजह से उनके राज में संवर्धन भी होता है अपराधों का। जिनके पिताजी ये कहा करते थे, मनो अपराध को मनोविज्ञान से जोड़ते थे, ये कहते थे कि इस उम्र में तो अपराध ऐसे हो ही जाते हैं बलात्कार के ऊपर। कितनी शर्मनाक बात थी, यानी प्रोत्साहित कर रहे थे। ऐसे ही उन्होंने तो मनोविज्ञान से जोड़ा, इनका बेटा विज्ञान से जोड़ रहा है कि साहब बलात्कारी का पहले पोलीग्राफी टेस्ट होना चाहिए, डीएनए टेस्ट होना चाहिए, तब उसको अरेस्ट करना चाहिए। ये सब बचाव के, जो अपराधियों के बचाव के उनके हथकंडे हैं, जनता इनको समझ रही है। और जो अपराधी जब कानून से मुचेटा लेता है, कानून को चुनौती देता है, तब मुठभेड़ होती है और मुठभेड़ में मारा जाता है। तो अब ये जाति तलाशते हैं, ये उस पर क्यों नहीं बोलते कलकत्ता पर, ये यहाँ पर बोलते हैं जहाँ पर उनकी जाति के लोग होते हैं, या मुस्लिम। अंसारी की डेथ हुई, वो स्वाभाविक मौत थी, उसको उन्होंने बताया कि साहब इसको षड्यंत्र से मारा गया। अतीक मारे गए, बताया गया कि साहब, जबकि वो रंजिश में मारा गया था कि ये सब सरकार ने मरवा दिया। ऐसी चलिए विकास दुबे, विकास दुबे जब मरा तब इन्होंने ये कहा कि साहब ये तो भाजपा ही है विकास दुबे, इसलिए इसने इतना बड़ा दुर्दांत कांड कर दिया, पुलिस वालों को मार दिया और गिरफ्तार नहीं हो रहा, ये भग गया, सब नज़र में है भाजपा के और भाजपा उसे गिरफ्तार नहीं करना चाहती क्योंकि भाजपा ही है। माइक्रोस्कोप लगा के देख रहे थे हमारा कोई वार्ड का अध्यक्ष भी उससे जुड़ा हुआ मिल जाए, लेकिन इस बीच में उज्जैन में गिरफ्तार हो गया वो। तो कहने लगे गिरफ्तारी नहीं ना, वो सरेंडर है, नाटक है, तो आत्मसमर्पण कराया गया उससे। और जब वो आते समय कानून को चुनौती दे उठा तो वो मारा गया। तब कहने लगे ये साहब मारा नहीं गया है, ये तो इसको एक ब्राह्मण मारा गया है, अपराधी नहीं मारा गया, ब्राह्मण मारा गया है। ये उनकी सोच जो अपराधी के प्रति और अपराध के प्रति है, ये घटिया सोच है और जनता इसको समझ रही है।
तो ये थे हमारे उत्तर प्रदेश सरकार के उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय। उनका कहना है कि सरकार उच्च शिक्षा को लेकर बेहतर नीति बना रही है और आने वाले समय में बड़े बदलाव भी हमको देखने को मिलने के साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में दस उपचुनाव पर भी उन्होंने कहा है कि सरकार की नीति और व्यवस्था बेहतर है और इस बार हम दस की दस सीटें जीतने जा रहे हैं। भाई जाति कार्ड पर अखिलेश यादव पर हमला बोलते हुए योगेंद्र उपाध्याय कहना है कि केवल जाति ढूंढते हैं, उनको पता नहीं कि आखिर में जो जाति होती है वो अपराधी की नहीं होती है। अपराधी अपराधी होता है और अपराधी का वैसा ही सलूक होना चाहिए जैसा उसके साथ होगा। कैप्टन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, cnews Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.